तक वीर अब्दुल हमीद और मेजर रामास्वामी परमेश्वरन से लेकर सभी 21 परमवीर, सबके लिए एक ही संकल्प था, राष्ट्र सर्वप्रथम, India फर्स्ट। उनका ये संकल्प जब इन द्वीपों के नाम से हमेशा के लिए अमर हो गया है। करगिल युद्ध में ये दिल मांगे मोर का विजय घोष करने वाले कैप्टन विक्रम, इनके नाम पर अंडमान में एक पहाड़ी भी समर्पित की जा रही है। भाई और बहनों, अंडमान निकोबार के द्वीपों का ये नामकरण उन परमवीर चक्र विजेताओं का सम्मान तो है ही, साथ ही भारतीय सेनाओं का भी सम्मान है। पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, दूर सुदूर, समंदर हो या पहाड़, इलाका निर्जन हो या दुर्गम, देश की सेनाएं देश के कण कण की रक्षा में तैनात रहती है। आजादी के तुरंत बाद से ही हमारी सेनाओं को युद्धों का सामना करना पड़ा। हर मौके पर, हर मोर्चे पर हमारी सेनाओं ने अपने शौर्य को सिद्ध किया है। ये देश का कर्तव्य था कि राष्ट्र रक्षा इन अभियानों में स्वयं को समर्पित करने वाले जवानों को, सेना के योगदानों को व्यापक स्तर पर पहचान दी जाए। आज देश उस कर्तव्य को, उस जिम्मेदारी को पूरे करने का हर कोशिश प्रयास कर रहा है। आज जवानों और सेनाओं के नाम से देश को पहचान दी जा रही है। साथियों, अंडमान एक ऐसी धरती है जहां पानी, प्रकृति, पर्यावरण, पुरुषार्थ, पराक्रम, परंपरा, पर्यटन, प्रबोधन और प्रेरणा सब कुछ है।
देश में ऐसा कौन होगा जिसका मन अंडमान आने का नहीं करता है। अंडमान का सामर्थ्य बहुत बड़ा है, यहां पर अथाह अवसर है। हमें इन अवसरों को पहचानना है, हमें इस सामर्थ्य को जानना है। बीते आठ वर्षों में देश ने इस दिशा में लगातार प्रयास किए हैं। कोरोना के झटकों के बाद भी पर्यटन क्षेत्र में अब इन प्रयासों के परिणाम दिखाई देने लगे हैं। 2014 में देश भर से जितने पर्यटक अंडमान आते थे, 2022 में तो पर्यटन से जुड़े हैं। इसके साथ ही एक और बड़ा बदलाव बीते वर्षों में हुआ है। पहले लोग केवल प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में, यहां के बीचेस के बारे में सोचकर अंडमान आते थे, लेकिन अब इस पहचान को भी विस्तार मिल रहा है। अब अंडमान से जुड़े स्वाधीनता इतिहास को लेकर भी उत्सुकता बढ़ रही है। अब लोग इतिहास को जानने और जीने के लिए भी यहां आ रहे हैं। साथ ही अंडमान निकोबार के द्वीप हमारी समृद्ध आदिवासी परंपरा की धरती भी रहे हैं। अपनी विरासत पर गर्व की भावना इस परंपरा के लिए भी आकर्षण पैदा कर रही है। हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी स्मारक और सेना के शौर्य को सम्मान देशवासियों में यहां आने के लिए नई उत्सुकता पैदा करेगा। आने वाले समय में यहां पर्यटन के और भी असीम अवसर पैदा होंगे। साथियों, हमारे देश की पहले की सरकारों में खासकर विकृत वैचारिक राजनीति के कारण दशकों से जो हीन भावना और आत्मविश्वास की कमी रही। उसके कारण देश के सामर्थ्य को हमेशा अंडर एस्टिमेट किया गया। चाहे हमारे हिमालयी राज्य हो, विशेषकर पूर्वोत्तर के राज्य हो, या फिर अंडमान निकोबार जैसे समुद्री द्वीप क्षेत्र, इन्हें लेकर ये सोच रहती थी कि ये तो दूर दराज के दुर्गम और अप्रासंगिक इलाके हैं। इस सोच के कारण ऐसे क्षेत्रों की दशकों तक उपेक्षा हुई, उनके विकास को नजरअंदाज किया गया। अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसका भी साक्षी रहा है। दुनिया में ऐसे कई देश हैं, ऐसे कई विकसित द्वीप हैं जिनका आकार हमारे अंडमान निकोबार से भी कम है, लेकिन चाहे सिंगापुर हो, मालदीव हो, सेशल्स हो, ये देश अपने संसाधनों के सही इस्तेमाल से टूरिज्म का एक बहुत बड़ा आकर्षण का केंद्र बन गए। पूरी दुनिया से लोग इन देशों में पर्यटन और बिजनेस से जुड़ी संभावनाओं के लिए आते हैं। ऐसी ही सामर्थ्य भारत के द्वीपों के पास भी है। हम भी दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं, लेकिन कभी पहले उस पर ध्यान नहीं दिया गया। हालात तो ये थे कि हमारे यहां कितने द्वीप हैं, कितने टापू हैं, इसका हिसाब किताब तक नहीं रखा गया था। आज देश इस ओर आगे बढ़ रहा है। अब देश में प्राकृतिक संतुलन और आधुनिक संसाधनों को एक साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। हमने सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर के जरिए अंडमान को तेज इंटरनेट से जोड़ने का काम शुरू किया। अब अंडमान में भी बाकी देश की तरह ही तेज इंटरनेट पहुंचने लगा है। digital पेमेंट और दूसरी digital सेवाओं का भी यहां तेजी से विस्तार हो रहा है। इसका भी बड़ा लाभ अंडमान आने जाने वाले टूरिस्टों को हो रहा है। साथियों, अतीत में अंडमान निकोबार ने आजादी की लड़ाई को नई दिशा दी थी। उसी तरह भविष्य में ये क्षेत्र देश के विकास को भी नई गति देगा। मुझे विश्वास है हम एक ऐसे भारत का निर्माण करेंगे जो सक्षम होगा, समर्थ होगा और आधुनिक विकास की बुलंदियों को छुएगा। इसी कामना के साथ एक बार फिर नेताजी सुभाष और हमारे सभी वीर जवानों के चरणों में नमन करता हूं। आप सबको पराक्रम दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।